बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Laraib's kitchen hacks. आज की वीडियो में कुछ ऐसे amazing best kitchen home tips और ट्रिक्स होंगे जो कि आपकी ज़िंदगी को आसान बनाएंगे। विंटर cleaning tips बताऊंगी जो कि आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होंगे। अगर आप ये यूज़फुल से टिप्स और हैक्स जानना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आइए चलते हैं टिप नंबर वन की तरफ। तो जनाब आज की सरप्राइजिंग किचन टिप है, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग और यूज़फुल है। देखिए हमारे घर में टिश्यू पेपर्स मौजूद होते हैं और इन टिश्यू पेपर्स का इस्तेमाल करते हुए बहुत ही अमेजिंग सा हम हैक बनाएंगे। ये यूज़फुल टिप आपके बहुत काम आने वाली है। बेकिंग सोडा हर घर में मौजूद होता है। बेकरी के आइटम्स बनाने का हर लड़की की ख्वाहिश होती है, इसलिए बेकिंग सोडा का इस्तेमाल ना सिर्फ बेकिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बल्कि आज के बाद ये टिप आप भी आजमाएंगे। टिश्यू पेपर के अंदर मैंने तकरीबन वन टीस्पून के बराबर ले लिया है बेकिंग सोडा और इसको हम अच्छे से एक पोटली सी बना लेंगे। इस तरीके से कोई भी रबड़ बैंड ले लीजिए, पोटली ले लीजिए, छोटे से जो बैंड्स मिलते हैं वो लगा के इसको अच्छे से लॉक कर दीजिए। ये देखिए कितने मज़े की छोटी सी हमारे पास पोटली बन चुकी है। ये पोटली कहाँ कहाँ काम आएगी तो आइए मेरे साथ देखिए इस वीडियो को, और अगर आपने अभी तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। तो जनाब अगर आपके बच्चे हर वक्त पाँव में इस तरह के शूज़ पहने रखते हैं तो यकीनन उनके शूज़ से स्मेल आने लगती है। तो जब बच्चे सो जाएं या बच्चे अगर आपके ये वाले जूते नहीं पहन रहे फ़िलहाल के लिए, तो उन जूते के अंदर इस तरह ये पोटली बना के रख दें, रात भर के लिए छोड़ दें, तमाम स्मेल ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा आप अपने कपड़ों के अंदर दरमियान में जहां अलमारी में तह लगा के रखते हैं वहां पे इसको रख सकते हैं। ये तमाम की तमाम गंदी जितनी भी स्मेल होती है इसको जज़ब कर लेता है। उम्मीद है आपको ये वाला हैक ज़रूर पसंद आया होगा। अमेजिंग यूज़फुल टिप नंबर टू आ जाती है सब्ज़ मिर्चों को लेकर, सब्ज़ धनिया और पुदीना को लेकर। देखिए हम घर में ये तमाम चीज़ें लाते होते हैं और इनको किसी भी शॉपर में डाल के रख देते हैं, और जब हम इसको लॉन्ग लास्टिंग टाइम के लिए रखना चाहते हैं तो हमें पता है ये मुरझा जाएंगी, ख़राब हो जाएंगी, गल सड़ जाती हैं, और हम इनको शॉपर्स में इस तरह डाल के रख देते हैं, चाहे वो फ्रिज में रखें या बाहर रखें। लेकिन अब के बाद आपकी ये तमाम की तमाम सब्जियां कभी भी मुरझाएंगी नहीं, बल्कि जब भी आप इनको शॉपर्स में डाल के रखें तो उसके बाद शॉपर में इस तरीके से कांटे की मदद से इसमें सुराख कर लें। अब क्या होगा कि इसको एयर गुजरती रहेगी, इससे ये ताज़ा रहेंगे। कम से कम एक हफ़्ता आपका आसानी से ही गुजर जाएगा और मुरझाएंगे नहीं। और जब आप चाहें चटनी बनाएं, जब भी चाहें सालन में धनिया डालना चाहें डाल सकते हैं। Winter special useful tip number two आ जाती है क्लीनिंग से रिलेटेड। हमारे पास इस तरह मिक्सी जार होता है जिसकी हमने क्लीनिंग करनी होती है और हमसे क्लीनिंग बाज़ औक़ात बेध्यानी में रह जाती है। अब हम ये बार बार मशीन को धोने से तो रहे, तो बेहतरीन तरीका ये है कि आप माचिस की कोई भी एक ले लें तीली इस तरीके से, तो इस स्टिक की मदद से आप बहुत ही आसानी से जितना मसाला जितने भी टाइम का आपने बार बार पीस के रखा होगा वो आसानी से साफ़ हो जाएगा। तो बेहतरीन तरीका यह है कि आप जब भी कोई मसाला पीसें तो उसको फ़ौरन ही साफ़ कर लें या नेक्स्ट डे साफ़ कर लें, लेकिन लाजमी साफ़ करें। और इस तरीके से जो माचिस की जो स्टिक होती है इसका इस्तेमाल करके आप बहुत ही आसानी से इसके कोनों घुतरों में जितनी भी घुसी हुई मैल कुचैल है, जितना भी मसाला है वो आसानी से निकाल सकते हैं। उसके बाद कोई भी वाइप ले लीजिए और वाइप की मदद से जो मशीन का ये वाला पोर्शन है ना, इसको इस तरीके से साफ़ कर लीजिए। अगर आप बार बार धोएंगे ना तो क्या होगा कि ये जंग लग जाएगा इसको, क्योंकि धोने के बाद आपको लाजमन है कि किसी साफ़ कपड़े से इसको खुश्क करें। तो बेहतर तरीका यह है कि आप महीने में एक दफ़ा इसको धोया करें और किसी भी वाइप के साथ साफ़ करें। उसके बाद टिश्यू ले लें ड्राई और उससे इसको अच्छे से क्लीन कर लें। आप देखेंगे अभी ये कितना ज़बरदस्त साफ़ सुथरा और क्लीन हो चुकी है मशीन, इसको कोई जंग नहीं लगेगा और लंबे अरसे के लिए मैं इसको इस्तेमाल कर सकती हूँ। और रही बात दूसरे प्लास्टिक के जो बर्तन साइड पे पड़ा है जो हम इसके ऊपर लगाते हैं कवर सा, तो इसको मैं धो सकती हूँ आसानी से। तो दोस्तों आज की टिप नंबर फोर बहुत ही अमेजिंग है। देखिए हमारे घरों में अक्सर ऐसा होता है कि एक जुराब का पेयर जो होता है वो हमेशा कोई ना कोई ऐसा होता है कि खो जाता है। तो मेरे पास ये दोनों के एक एक पाँव गायब हो चुके थे, तो मैंने सोचा मैं इसको यूज़ कर लेती हूँ। अब आपके जूते भी आपको गर्म रखेंगे और आपके पाँव कभी भी ख़राब नहीं होंगे। देखिए हमारे पास इस किस्म के शूज़ होते हैं सर्दियों में, और अगर हम उसको बहुत ज़्यादा वर्किंग, अगर आप लेडी हैं या आप कोई जॉब करते हैं और इस तरह शूज़ का रेगुलर बेसिस पे इस्तेमाल करते हैं तो उनका जो सोल होता है ना वो इस्तेमाल करने से घिसने लगता है। अगर आपकी जुराबों का कोई भी पेयर इस तरीके से रह गया है, यानी कि बिखर चुके हैं, एक जोड़ा और एक जोड़ा और हो चुका है, तो आप इस कंट्रास्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं अपने शूज़ के अंदर। इस तरह आपको ठंड भी नहीं लगेगी और आपकी सोल से ना आपकी एड़ियाँ दर्द करेंगी और ना ही सोल मज़ीद बारीक होगा, बल्कि इससे आपके पाँव भी गर्म रहेंगे और आप आसानी से अपनी सर्दियों में इसको एंजॉय भी कर सकते हैं और सुकून से सर्दियाँ गुजार सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वाली टिप पसंद आई होगी। देखें जी, हम बात करते हैं बार बार क्लीनिंग की, किचन क्लीनिंग, होम क्लीनिंग की बातें करते हैं, तो सब क्लीनिंग के बाद आ जाती है आपकी अपनी ज़ात। तो यहाँ पे मैं आज आपके साथ बहुत ही अमेजिंग सा एक रेमेडी शेयर करूँगी। हम देखें सर्दियों में खाते हैं माल्टे, माल्टों का इस्तेमाल तो लाजमी ज़रूरी है। तो जो हम खा लेते हैं माल्टा, माल्टा खा लेने के बाद हम फेंक देते हैं इसके छिलके को, लेकिन आपके बाद आपने इसके छिलके को फेंकना नहीं है। अगर धूप में बैठ के आप माल्टा एंजॉय कर ही रहे हैं तो आपको मैं बताऊं कि माल्टे का जो छिलका होता है उसके अंदर विटामिन सी जो होता है वो भरपूर मिकदार में मौजूद होता है। ये आपकी स्किन को ब्राइट कर देता है, आपकी स्किन पे जितने भी डार्क स्पॉट्स होंगे उनको कम कर देता है। और अगर आप इसकी जो इनर साइड है ना, यानी कि जो हमने छिलके के अंदर वाली साइड है, इसको अपनी स्किन के ऊपर स्क्रब करेंगे ना, तो इससे क्या होता है कि ये आपकी स्किन को ब्राइटर कम्प्लेक्शन की तरफ ले जाता है, आपकी स्किन निखरने लगती है। अब मैंने यहाँ पे इसके ऊपर चीनी डाली है, बारीक दानों वाली भी नहीं है और बहुत ज़्यादा मोटे दानों वाली भी नहीं है, तो दरमियाने पिसे हुए दाने हैं वो वाली मैंने ले ली है और उसके साथ स्क्रबिंग करूँगी। सोने पे सुहागा तो होना चाहिए, ना सिर्फ ऑरेंज पील को स्क्रब करें बल्कि आप उसके ऊपर चीनी डाल लीजिए, इससे मज़ीद क्लीनिंग भी हो जाती है। जितने भी आपकी स्किन के ऊपर डार्क स्पॉट्स बन चुके हैं वो आहिस्ता आहिस्ता इन सर्दियों में आप रोज़ाना अगर माल्टे खाते हैं, रोज़ाना इन छिलकों से आप स्क्रब कर लिया करें, तो आपकी स्किन लाइट होना शुरू हो जाएगी, खूबसूरत होना शुरू हो जाएगी और जो ग्लोइंग इफेक्ट है ना वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग आएगा। एक्नी वाले लोग लाजमी इस रेमेडी को अपनाया करें। सिर्फ और सिर्फ जो माल्टे का छिलका है उसका इस्तेमाल करें। चेहरे के ऊपर इस तरीके से चीनी का इस्तेमाल मत कीजिएगा डायरेक्टली। इसके अलावा ये आपकी स्किन के ऊपर जितने भी दाग धब्बे हैं वो दूर करता है। एजिंग इफ़ेक्ट्स आ रहे हैं तो उससे भी ये अच्छी खासी लड़ाई कर लेगा। आपके जो पोर्स होते हैं उनको टाइटन कर देता है। सो, आपके लिए ये बेहतरीन क्लींजर है। आप इसे क्लींजर या स्क्रब के तौर पर लाजमी यूज़ कर लिया करें। इससे आपकी स्किन ब्राइटन रहेगी, टाइट भी हो जाएगी और जितनी टैनिंग है वो भी कम हो जाएगी। उम्मीद है आपको ये वाला मेरा हैक ज़रूर पसंद आया होगा। आ जाते हैं आज की ख़ास स्पेशल क्लीनिंग टिप की तरफ। यहाँ पे मैंने ले लिया है डिटर्जेंट। डिटर्जेंट मैंने लिया है तकरीबन छः खाने के चम्मच और आप कोई सा भी डिटर्जेंट यूज़ कर सकते हैं। अब डिटर्जेंट ले लेने के बाद हम इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा सा पतला करेंगे। ये काफ़ी गाढ़ा होता है तो हम इसको थोड़ा सा पतला करने के लिए इसमें पानी तकरीबन डाल देंगे आधा कप के बराबर
और दो खाने के चम्मच इसमें डाल देना है साल्ट यानी नमक।
अब ये लिक्विड सा एक बन चुका है, इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। कहाँ कहाँ यूज़ करेंगे, ये कितना इफेक्टिव है, ये मैं आपको अभी इस वीडियो में आगे चल के बताऊंगी। हमने जो साल्ट डाला है ना इसमें, वो साल्ट इसके अंदर एक जादुई इफ़ेक्ट लेकर आएगा। अच्छा, यहाँ पे मैंने एक ले लिए है क्लीन सी बॉटल ले लेंगे और उसके अंदर ये तमाम का तमाम जो मिक्सचर से मैंने तैयार किया है इसको डालूंगी। इसको अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है कि जितना भी इसके अंदर नमक है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाए। यहाँ पे जो साल्ट डाला है डिटर्जेंट में, इससे ये क्या होगा कि जितने भी आपके बर्तन हैं अगर उसके ऊपर किसी भी किस्म का जो गंद है वो जम चुका है, आपके सिंक के अंदर मैल कुचैल जमी हुई है, ऐसे पार्टिकल्स हैं जो कि सख्त हो चुके हैं, आपके स्टोव के ऊपर, आपके ओवन के अंदर ग्रीसी हैं, किसी भी किस्म के आपके बर्तन, आपके ओवन वगैरह अगर बहुत ज़्यादा ग्रीसी हो चुके हैं तो आप इसका थोड़ा थोड़ा स्प्रे करें या आप इस डिटर्जेंट को ज़्यादा मिकदार में यूज़ कर लें। जिस तरीके से आपके बर्तन, आपके प्लेट्स, आपके इस तरह के जो भी यूटेंसिल्स वगैरह ज़्यादा गंदे हैं तो उनके लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी मैंने आपके सामने इसको स्प्रे किया है और आप इसकी चिकनाई मैं आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि डेली बेसिस पे सफाई होती है तो इससे इतनी ज़्यादा गंदगी नहीं होती। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर भी कितनी ज़्यादा चिकनाई है। जब भी ओवन के अंदर कोई चीज़ गर्म करेंगे तो साइड्स आप देख सकते हैं, कॉर्नर्स देख सकते हैं, अच्छे से स्प्रे करें और मेक श्योर कर लें कि इलेक्ट्रिसिटी से ये कनेक्टेड ना हो। इसको बंद करके ही आपने अच्छे से इसको साफ़ सुथरा कर लेना है और जितनी भी डस्ट है, जितनी भी चिकनाई है, वो बटन जो इसके नॉब से बने हुए हैं वहाँ पे भी आप साफ़ कर लेंगे तो ये अच्छे से साफ़ सुथरा हो जाएगा। इसी तरीके से ये रोटियाँ हम जिससे पकाते हैं चिमटा सा, उसके ऊपर मैं थोड़ा सा डिटर्जेंट डालूंगी और इसकी चिकनाई मैं आपको भी साफ़ करके दिखाऊंगी। अच्छे से हम इसको साफ़ करेंगे किसी भी स्क्रबर के साथ, जो भी आप रेगुलर बेसिस पे इस्तेमाल करते हैं, और फिर हम इसको साफ़ पानी से धो लेंगे।
आप देखेंगे कि इसके अंदर भी जितनी मैल कुचैल और गंद था, जितनी भी चिकनाई थी वो सारी ख़त्म तो होएगी ही होएगी, लेकिन इसके ऊपर जो चमक आएगी ना वो SALT डाल लेने से बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत इसकी लुक आ जाएगी। ऐसे लगेगा जैसे आप बाज़ार से ये नया लेकर आए हैं। इसी तरीके से ले लीजिए कोई भी बर्तन, देचकियाँ वगैरह, उसके अंदर आप इसको डाल के साफ़ करेंगे, आपके बर्तनों के अंदर एक अलहदा सी चमक आ जाएगी। जितनी भी डर्ट है वो सारी की सारी कोने खुरदरे से तमाम की तमाम निकल जाएगी। नमक डालने से एक जो फोमिंग एक्शन होता है ना वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है, तेज़ हो जाता है। इस फोमिंग एक्शन की वजह से क्लीनिंग बहुत ज़्यादा डीप हो जाती है। ये देखिए, अब फाइनली मैं इस अपने जो बर्तन धोने वाला सिंक है इसके अंदर स्प्रिंकल करूँगी इसको थोड़ा सा, और जितनी मिकदार में आपको चाहिए आप डाल सकते हैं। बस आपने करना क्या है, कोई सा भी डिटर्जेंट लीजिए, मिक्सिंग कीजिए SALT की, then आप हैरान रह जाएंगे, इतने अमेजिंग इस, इसके इफ़ेक्ट्स होंगे कि एक अलहदा चीज़ों के अंदर चमक आ जाएगी। किचन के सिंक्स हैं, नल हैं, कोई भी चीज़ है, आप उससे इसकी क्लीनिंग करेंगे, साफ़ सुथरे चमक के ये खूबसूरत लश्कारे मारते सिंक और बर्तन हो जाएंगे। उम्मीद है आपको मेरी ये वाली वीडियो और हैक ज़रूर पसंद आया होगा। जितने कैबिनेट्स हैं आप उसको ज़रूर साफ़ कर लिया करें, इससे जितनी डस्ट चिकनाई वगैरह है वो तमाम की तमाम ख़त्म हो जाती है और उतर जाती है। आप बाकायदा मेरी चीज़ों में फ़र्क देख रहे हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
Laraib's Kitchen Hacks को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए बेल बटन के साथ। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।